आज के वीडियो में सीखने वाली हैं Trouser Ke Bottem Me Design बनाना। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो डिज़ाइन बनाने के लिए हमें ये पट्टी को तैयार करना है। पट्टी को चार इंच चौड़ाई में कट करें, उसके बाद में हाफ हाफ इंच दोनों साइड फोल्ड करके आयरन करना है। तो पट्टी की चौड़ाई हमें तैयार तीन इंच की रखना है। तो फ्रेंड्स, इसमें देख सकते हो पट्टी के अंदर हमने फ्यूज पेपर इसमें आयरन से चिपकाया हुआ है, क्योंकि हमारा फैब्रिक पतला है इसलिए हमने फ्यूज पेपर इसमें चिपकाया हुआ है। अगर फ्रेंड्स फैब्रिक थोड़ा अगर मोटा हो तो फ्यूज पेपर चिपकाने की कोई ज़रूरत नहीं, ऐसे ही इस पर आयरन कर लें। तो फ्रेंड्स, तीन इंच पट्टी को कुछ इस तरीके से डबल कर लेना है और फिर से आयरन करना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ देख सकते हो पट्टी की चौड़ाई डबल में हमें डेढ़ इंच की रखना है। तो इस तरह से हमें पट्टी को तैयार कर लेना है। इसी तरह से हमें दूसरा पट्टी को तैयार कर लेना है, क्योंकि हम दोनों बॉटम के लिए पट्टी को तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ देख सकते हो ये हमने पेपर लिया हुआ है। तो पेपर किसी का भी हो, थोड़ा मोटा हो, तो यहाँ देख सकते हो जितना बॉटम हो उस हिसाब से पेपर को लें। तो यहाँ देख सकते हो पेपर को हमने डबल फोल्ड कर दिया है कुछ इस तरीके से, क्योंकि हमें दोनों बॉटम के लिए पेपर को कट करना है। तो इस तरह से हमने पेपर की चौड़ाई को तीन इंच लेना है। इस तरह से तीन तीन इंच पर निशान को लगा लेना है। इस तरह से लाइन बना देना है। जो एक्स्ट्रा पेपर है इसको हम कट करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखना लास्ट तक, तभी अच्छे से समझ में आएगा। बीच से इस तरह से हम कटिंग कर देंगे। तो यहाँ देखिए दो पेपर हमारे पास हो गए हैं तीन इंच की चौड़ाई में। एक और पट्टी लेंगे हम दो इंच की चौड़ाई में। तो यहाँ देख सकते हो फ्रेंड्स, हम नाप कर दिखाएंगे। दो इंच लगभग दो पॉइंट हमने पट्टी को लिया है। और इस तरह से हाफ इंच इस साइड से फोल्ड करेंगे और हाफ इंच दूसरी साइड से फोल्ड करेंगे। अब हम इसको पट्टी को बीच से फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हमारी पट्टी बनके तैयार होगी। तो फ्रेंड्स, पट्टी की चौड़ाई हमें हाफ इंच तैयार रखना है। इस तरह से हम बिल्कुल किनारे सिलाई लगाकर पट्टी को फिनिशिंग से बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर नए हों तो प्लीज़ फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो हाँ फ्रेंड्स, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे हम जो भी वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा और हमारी सारी वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने इस तरह से पट्टी को तैयार कर लिया है। तो यहाँ देख सकते हो फ्रेंड्स, हमें लगभग तीन से चार पट्टी को तैयार कर लेना है, लंबी लंबी पट्टी।
तो फ्रेंड्स, इस तरह से हम एक पेपर लेंगे और इसको बीच से डबल फोल्ड करेंगे, क्योंकि हमें पेपर का बीच का सेंटर निकालना है। तो इस तरह से पेपर को फोल्ड करेंगे तो हमें बीच का सेंटर आसानी से मिल जाएगा और बिल्कुल भी कम ज़्यादा नहीं होगा, बराबर में हमारा सेंटर होगा। इसी तरह हम दोनों पेपर पर क्रीज बना लेंगे। और यहाँ देखिए जो हमें लाइन दिख रहा है बीच का सेंटर, उस पर हम चौक से और इसे डार्क कर लेंगे। जो हमने हाफ इंच चौड़ाई में पट्टी को बनाया हुआ है, इसको हम इस पेपर पर सेट करेंगे इस तरह से मेजर करके और सारी पट्टी को कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, पट्टी कम नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा भले ही कटिंग हो जाए, उसको बाद में हम फिनिशिंग से कट कर देंगे। इस तरह से हमने सारी पट्टी को कट कर लिया है। तो फ्रेंड्स, जो हमारा पेपर में बीचों बीच का सेंटर है, लाइन बना हुआ है, उसी लाइन पर इस तरह से पट्टी को रखेंगे और सिलाई लगाते जाएँगे। तो फ्रेंड्स, सिलाई हमें बिल्कुल ही बीचों बीच में लगाना है, लाइन बना हुआ है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से सारी पट्टी को जमा कर रखना है और सिलाई को लगाते जाना है। तो यहाँ देख सकते हो हमने पट्टी में बिल्कुल भी गैप नहीं किया है, बिल्कुल एक दूसरे पट्टी को सटा कर रखा हुआ है। गैप बीच में बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। तो फ्रेंड्स, जब ये डिज़ाइन पूरा बनेगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही सुंदर लुक आएगा। इस तरह से हमने पूरी पट्टियों को स्टिच कर लिया है पेपर पर और इस तरह से जो एक्स्ट्रा पट्टी निकली हुई है बाहर की साइड, उसको पेपर के बराबर में कट कर लेंगे। और इस तरह से फिर से हम उसी लाइन पर सिलाई लगाएंगे, फिर से घुमा लेना है और फिर से एक बार सिलाई लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, कम से कम यहाँ तीन चार बार सिलाई को लगा लेना है। तो फ्रेंड्स, जो हमने पेपर पर बीच में सिलाई लगाया हुआ है तो वो हमारा बीच का सेंटर है। तो इस तरह से हम एक साइड का पट्टी उठाते जाएंगे और दूसरी साइड पलट कर सिलाई लगाते जाएंगे। इसी तरह से हमें सारी पट्टियों को एक साइड में फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है।
तो फ्रेंड्स, फाइनली हमने एक साइड पट्टी को कंप्लीट कर लिया है। अब हम दूसरी साइड पट्टी को फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से पट्टी को उठाएँगे और पट्टी के ऊपर रखकर सिलाई को लगाएँगे। इसी तरह से हमें सारी पट्टियों को स्टिच कर लेना है पेपर पर। तो फ्रेंड्स, हमने दोनों साइड पट्टियों को पलटकर सिलाई को लगा लिया है। अब हम डिजाइन को बॉटम पर अटैच करेंगे। उससे पहले जो पेपर से बाहर पट्टी निकली हुई है, इनको हम पेपर से मिलाकर कट कर देंगे कुछ इस तरह से। इसी तरह हम दूसरे साइड फिनिशिंग कर लेंगे। अब हम डिजाइन को बॉटम पर सेट करेंगे। तो इस तरह से बॉटम को हम सीधी साइड में रख लेंगे और उसी के ऊपर हम डिजाइन को पलट कर रखेंगे, उल्टी साइड में रखेंगे। हाफ इंच का मार्जिन छोड़कर डिजाइन को अटैच कर लेंगे बॉटम में। सिलाई को बिल्कुल बराबर में लगाना है, कहीं कम ज़्यादा नहीं करना है। इस तरह से हमने नीचे की साइड डिजाइन को अटैच कर लिया है। जो पीछे साइड का सिलाई मार्जिन है उसको हम पल्ले की साइड करेंगे और सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, सिलाई हम दो पॉइंट की दूरी पर लगाएंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स, जो ये पट्टी हमने तीन इंच की चौड़ाई को डबल फोल्ड करके डेढ़ इंच चौड़ाई को रखा है, इस तरह से पट्टी के बीच में हम डिजाइन को रखेंगे हाफ इंच गहराई में और एक सिलाई लगा लेंगे पहले तो, जिससे हमारा ये सिक्योर हो जाए डिजाइन। बिल्कुल बराबर में सिलाई लगाना है, कम ज़्यादा नहीं करना है। इस तरह से पट्टी को हम डिजाइन के ऊपर फोल्ड करेंगे और फिनिशिंग की सिलाई लगा लेंगे। सिलाई बिल्कुल किनारे लगाएंगे, बिल्कुल भी आउट नहीं करेंगे।
कुछ इस तरीके से जो नीचे की साइड पेपर है इसको हम हटा देंगे। तो फ्रेंड्स, हमने हर एक स्टेप अच्छे से समझाया है, अच्छे से बताया है, फिर भी कहीं कोई मिस्टेक हो समझने में, समझ में ना आया हो तो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिख सकते हो। जब हम दूसरा वीडियो बनाएंगे तो अच्छे से उस स्टेप को समझा देंगे। तो इस तरह से हमने सारा पेपर हटा लिया है डिजाइन से। तो फ्रेंड्स फाइनल लुक कुछ इस तरह से आया है। अगर आज का वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब।